हेलो फ्रेंस वेलकम टो डेली एनलाइसिस ओफ सिल्वर माइक्रो एंड सिल्वर मीनी दोस्तो आप लोग प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा बेल आइकन प्रेस कीजेगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे वाट्सप चैनल का लिंक दिया हुआ है आप लोग लिंक क्लिक करके वाट्सप जोइन कीजेगा मार्केट आर्स पे आप लोग को सिल्वर माइक्रो की रिगर्डिंग अपडेट्स वाट्सप पे मिलता रहेगा अभी हम लोग fundamental analysis कर लेते हैं दोस्तो डोलार इंडेक्स अभी भी बहुत ही strong है 107.2 के पास डोलार इंडेक्स अभी trade कर रहा है यह सिल्वर के लिए negative news है और कल शामको US job opening data आया जो बहुत ही अच्छा था US economy के लिए जिसके लिए कल के trading session में सिल्वर 67,000 का support sustain कर पाया ट्रेंड analyze करते हैं तब जो है market sell on rice का है अभी हम लोग आज के trading session के लिए important supporter resistance क्या क्या हो सकता है एक बार देख लेते हैं दोस्तो इस week को multiple data आने वाला है और 6th week को RBI का MPC outcome आने वाला है जिसके लिए silver में volatility दिख सकता है दोस्तो जैसा कि कल की daily analysis के वीडियो में हम लोगों ने बोला था 68,000 से 68,800 का जो range है यह strong resistance बन गया है silver के लिए और 68,800 के ऊपर 70,000 से 70,300 का जो range है यह भी strong resistance बन गया है आज के trading session के लिए 68,000 से 68,800 का जो range है यह बन गया है resistance 1 और 70,000 से 70,300 का जो range है यह बन गया है resistance 2 और अगर price इस resistance के पास जाता है तब जो strong selling दिख सकता है और दोस्तो 67,000 का जो level है यह support की तरह काम कर रहा है और 67,000 के नीचे 65,000 से 65,800 का जो range है यह strong support की तरह काम करने वाला है आज के trading session के लिए दोस्तो अगर आज के trading session में 67,000 का support break हो जाता है तब जो है silver 65,000 से 65,800 के range में support ले सकता है तो दोस्तो उसी हिसाब से 67,000 का जो level है यह बन गया है support 1 और 65,000 से 65,800 का जो range है यह बन गया है support 2 तो यह रहा आज के trading session के लिए intra day important support और resistance दोस्तो जैसा कि कल के daily analysis के वीडियो में हम लोगों ने बोला था अगर आप लोगों ने higher levels पे buy किया हुआ है तब जो है आप लोग 64,000 से 65,000 के range के लिए wait कीजिएगा और अगर price 65,000 के पास आता है तब जो है आप लोग average कर सकते हैं और आप लोग का average price बन जाएगा 68,500 और जब price फिर से 72,000 या 74,000 के पास जाएगा तब जो है आप लोग sell कर सकते हैं और par lot 3,500 के पास profit लेकर आप लोग exit कर सकते हैं और दोस्तो कल के daily analysis के वीडियो में हम लोग ने counter trade strategy भी शेयर किया था अगर price 68,000 से 68,800 के range के अंदर आप लोग को मिल जाता है तब जो है आप लोग sell कर सकते हैं और 65,000 के level के लिए target कर सकते हैं दोस्तो आने वाले समय में अगर US fair interest rate hike करता है तब जो है silver 60,000 के level के पास भी जा सकता है इन सारे factors को जो हम लोग को under consideration रखना होगा दोस्तो आप लोग silver micro के analysis से silver mini और silver mega में भी trade plan कर सकते हैं तो यह रहा silver के complete analysis आशा करता हूँ आज का analysis आप लोग को अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजेगा और अगर पहली वार इस चनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज चनल को subscribe कीजेगा बेल आइकन प्रेस कीजेगा अपने दोस्तों के साथ चैर भी कीजेगा थैंक्स फॉर वचिंग दा वीडियो